नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शर्मा आपके अपने YouTube channel Deepak science classes में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो? आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम जो Leb_assistant की जो एग्ज़ाम है, विज्ञप्ति जल्दी जारी होने वाली है, लेकिन हमें उसका इंतज़ार नहीं करना है। हमारी तैयारी जो प्रिपरेशन उसको स्टार्ट बिल्कुल कंटिन्यू रखना है। आज हम इस क्लास के अंदर बात करेंगे फिजिक्स की, कि फिजिक्स के अंदर Leb_assistant के अंदर क्या सिलेबस है, कौन-कौन से टॉपिक हैं, और आज हम एक टॉपिक की शुरुआत भी करने जा रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं देखो, कोई भी एग्ज़ाम की अगर अपन तैयारी कर रहे हैं तो उसका एक सिलेबस होता है और उस सिलेबस से बाहर कुछ भी एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाता है। बस हमें उस सिलेबस के जो टॉपिक्स हैं उनको बिल्कुल डिटेल से पढ़ना है और उनकी प्रैक्टिस एक्सरसाइज उन क्वेश्चनों की करनी है उनसे रिलेटेड। ठीक है, उससे बाहर कुछ नहीं पूछा जाने वाला। ठीक है ना, जैसे हमारे पास में पहली यूनिट है जिसका नाम है dynamic of the rigid body, दृढ़ पिंड गतिकी। इसके अंदर हमें पढ़ना है बल आघूर्ण, कोणीय संवेग संरक्षण का जो नियम है, conservation of the angular momentum and सरल ज्यामितीय वस्तुओं का जड़त्व है, जो momentum of inertia of the simple geometrical object. For example के लिए यहाँ पर हम सर्किल का पढ़ेंगे, बेलन का पढ़ेंगे, इन सभी का हम बिल्कुल बेसिक से अच्छे से पढ़ेंगे, क्वेश्चन भी सोल्व करेंगे। सेकेंड यूनिट है हमारे पास में थर्मोडायनेमिक्स। यहाँ हम thermodynamics first and second law के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। उसके बाद में हीट इंजन होता है जिसे कार्नो इंजन और रेफ्रिजरेटर के बारे में पढ़ेंगे और उससे रिलेवेंट ही हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तीसरी यूनिट है हमारे पास में ओसिलेशन, दोलन। यहाँ पर हम एस एच एम पढ़ेंगे, सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़ेंगे और उसके एग्जाम्पल पढ़ेंगे और रेजोनेंस क्या होता है, अनुनाद क्या होता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे इस यूनिट के अंदर। यूनिट नंबर अगर फोर्थ की मैं बात करूँ तो फोर्थ यूनिट है वेव। यहाँ हम principle of the super superposition of the wave, जो तरंगों का जो अध्यारोपण का जो सिद्धांत है, उनके अंदर हम बिल्कुल डिटेल से स्टडी करेंगे, उनका मैथमेटिकल कौन कौन से न्यूमेरिकल्स बनते हैं सभी, और एक डॉपलर इफेक्ट है। ठीक है, इसके अलावा मैं अगर यूनिट नंबर फाइव की बात करूं तो यूनिट नंबर फाइव का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जिसके बारे में आपने ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ा होगा। इसके अंदर एक तो कूलाम का नियम है, कूलाम के नियम से रिलेटेड जिस वो जो भी इर्द गिर्द आसपास जो भी टॉपिक्स हैं उनको सभी को हम बिल्कुल साथ में लेते हुए चलेंगे, बिल्कुल बेसिक से। ठीक है ना, आपको बिल्कुल नोट्स की पीडीएफ मिलेगी, अच्छा कंटेंट मिलेगा, चाहे आप किसी भी बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट से अपने इस यूट्यूब चैनल पर जो भी आपको पढ़ाया जाएगा उससे कंपैरिजन कर लेना, आप खुद कहोगे कि सर यही बेस्ट मिल रहा है हमें। ठीक है ना, और बिल्कुल फ्री में मिल रहा है, पीडीएफ वगैरह सब कुछ अवेलेबल कराऊंगा। ठीक है, उसके बाद में इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इससे रिलेटेड जो गाउस का थ्योरम है और उसके जो एप्लीकेशन है वो सभी हम इस क्लास के अंदर पढ़ेंगे। उसके बाद में अगर मैं यूनिट नंबर सिक्स के बारे में बात करूँ तो यूनिट नंबर सिक्स है हमारे पास में इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत धारा, या हम किरचॉफ के लॉ पढ़ेंगे, फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ के बारे में पढ़ेंगे, उनसे रिलेटेड हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन सोल्व करेंगे। व्हीटस्टोन ब्रिज है, कौन से प्रिंसिपल पर कार्य करती है, कौन सा वायर यूज करते हैं, कौन किस मिश्र धातु से बना होता है, वो सभी बात करेंगे, कौन कौन से न्यूमेरिकल बनते हैं, ठीक है ना। एक मीटर ब्रिज के बारे में बात करेंगे, एक पोटेंशियोमीटर के बारे में बात करेंगे। और आपको पता है ये चारों पांचों टॉपिक है, ये सारे के सारे एक तरीके से एक्सपेरिमेंटल टॉपिक है, ठीक है ना। आपने ट्वेल्थ क्लास में इनसे रिलेटेड एक्सपेरिमेंट भी किए होंगे। सातवीं यूनिट है हमारे पास में ऑप्टिक्स, जिसके अंदर हम माइक्रोस्कोप के बारे में, टेलीस्कोप के बारे में पढ़ेंगे, इंटरफेरेंस और diffraction and polarisation and polarimeter के बारे में पढ़ेंगे कि व्यतिकरण क्या है, विवर्तन क्या है, ध्रुवण क्या है, ध्रुवण मापी क्या है, ठीक है ना, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे, बूस्टर के नियम के बारे में पढ़ेंगे, ये सभी इसी के अंदर आ जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद में हम हमारा जो यूनिट नंबर एट है जिसका नाम है एटम, इसके अंदर केवल एक टॉपिक है Bohr model of hydrogen atom, कि हाइड्रोजन एटम के लिए जो बोहर मॉडल है वो क्या है, बस उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमें हाइड्रोजन एटम का बोर मॉडल पढ़ना है, उसके इर्द गिर्द बनने वाले क्वेश्चन भी हमें पढ़ने हैं, ठीक है ना। और हमें आपको पता है जब नील्स बोर मॉडल क्यों आया, हाइड्रो रदरफोर्ड के मॉडल में कुछ कमी रह गई, इसलिए तो हाइड्रोजन के नील्स बोर का एटॉमिक मॉडल आया। तो हमें पहले ये भी समझना है कि रदरफोर्ड मॉडल की कमियां क्या हैं। बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा, नोट्स भी अवेलेबल कराऊंगा, आपको क्लास अच्छी लगे तो ही आप उस क्लास को शेयर करना, ठीक है ना। उसके बाद में अगर मैं बात करूं यूनिट नंबर नाइन यूनिट है हमारे पास में न्यूक्लियाई, जिसे नाभिक बोलते हैं, या हम मास डिफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, फिर न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे, न्यूक्लियर फिजन के बारे में पढ़ेंगे और न्यूक्लियर सलियन के बारे में भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। उसके बाद में यूनिट नंबर टेन है सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स जो यूनिट है, ठीक है ना। इसके अंदर हम पीएन जंक्शन पढ़ेंगे, पीएन संधि क्या है, पीएन संधि डायोड क्या है, ठीक है ना, इसके बारे में हम सारा पढ़ेंगे। पी पोल, एन पोल, उससे पहले हम समझेंगे कि सेमीकंडक्टर क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, पी प्रकार का एक एन टाइप का कैसे बनते हैं, कौन सी इसमें अशुद्धि मिलाई जाती है, ठीक है ना, वो सभी बात करेंगे। ट्रांजिस्टर के बारे में बात करेंगे, उसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे, बनने वाले न्यूमेरिकल के बारे में बात करेंगे, लॉजिक गेट के बारे में बात करेंगे, डायोड के बारे में बात करेंगे, और हम बात करेंगे reflector, diode as a reflector, कि डायोड एक रिफ्लेक्टर की तरह कार्य करता है, कैसे कार्य करता है, ठीक है ना, क्यों इसको यूज में लेते हैं, और जेनर डायोड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एक जेनर डायोड क्या होता है, कौन से बायस के अंदर कार्य करता है, किस टाइप से कार्य करता है, ठीक है ना, वो सभी चीज़ें हम अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। तो ये तो बात हो गई हमारे सिलेबस की। अब हम सबसे पहले एक छोटी सी यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो है एटॉमिक, यहाँ Bohr model of hydrogen atom. अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर हमारे सिलेबस में तो केवल क्या है, Bohr model of hydrogen atom, ठीक है ना। लेकिन हम अच्छे से समझेंगे एटम क्या है, कैसे हमें, क्यों जो हाइड्रोजन एटम के लिए जो बोहर मॉडल है वो क्यों आया, क्यों जरूरत पड़ी उसकी, नील्स बोर क्यों आए, क्या रदरफोर्ड में क्या कुछ कमियां रह गई थी, वो सभी बेसिक बातें हम इस क्लास के अंदर पढ़ने वाले हैं। चलो तो आज हम शुरुआत करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करते हैं। हमारा टॉपिक है ये, पहली हमारी एट यूनिट ले रहे हैं, हाई परमाणु, हाइड्रोजन परमाणु का बोहर मॉडल, ठीक है ना। अब देखो परमाणु क्या है, देखो मैं आपको चाहता हूं, अभी हमारे पास में टाइम है, नोट्स आपको एक बिल्कुल अच्छे क्वालिटी के बने बनाए आपको मिल रहे हैं, तो हम कुछ अच्छे से बिल्कुल बेसिक से समझते हुए आगे बढ़ते हैं। ये नोट्स की पीडीएफ क्लास सभी को शेयर करना जो भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। बिल्कुल फ्री क्लासें मैं आपको इसीलिए चला रहा हूँ क्योंकि हर कोई बच्चा, हर कोई विद्यार्थी कोचिंग, बड़ी बड़ी कोचिंगों के ऐप नहीं ले सकता, इतने पैसे नहीं होते हैं, ठीक है। और फिर वो एक अलग बात है, पैसे ले भी लिए जाते हैं, एक अच्छी क्वालिटी नहीं मिल पाती है फिर भी, ठीक है ना। तो आपको अगर क्लास अच्छी लगे, नोट्स अच्छे लगे, तो आप कम से कम नोट्स भी शेयर करना, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं बिना कुछ देर टाइम खराब किए। सबसे पहले मैं बात करूं कि एटम क्या है। एटम क्या है तो एटम के बारे में सबसे पहले एक भारतीय साइंटिस्ट हुए, दार्शनिक हुए थे, जिनका नाम था महर्षि कणाद। उनके द्वारा एक ग्रंथ लिखा गया था जिसका नाम था वैशेषिक दर्शन। उस ग्रंथ से हमें इस बात की जानकारी मिलती है कि भारतीय दार्शनिक महर्षि कणाद ने 600 ईसा पूर्व ही पहले ये बता दिया था कि एटम क्या होता है। तो सबसे पहली बात, परमाणु के बारे में सबसे पहले किसने बताया, किसने बताया तो याद रखना महर्षि कणाद ने। कौन से ग्रंथ में? वैशेषिक दर्शन नामक ग्रंथ में इन्होंने ये बात बताई थी। कब बताई थी? लगभग 600 ईसा पूर्व बताया था। क्या बात बताई कि प्रत्येक पदार्थ, प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्मतम अविभाज्य कणों से मिलकर बना होता है, जिन्हें इन्होंने क्या नाम दिया? परमाणु नाम दिया। इन्होंने कहा कि कोई भी पदार्थ है वो छोटे छोटे सूक्ष्मतम कणों से मिलकर बना होता है, और वो कण होते हैं वो नॉन डिविजिबल पार्टिकल होते हैं, जिन्हें हम आगे और विभाजित नहीं कर सकते। उन्हें हम क्या कहते हैं? अविभाज्य कहते हैं। क्या कहते हैं हम उन्हें? हम उन्हें कहते हैं अविभाज्य। उन अविभाज्य कणों को ही महर्षि कणाद ने किसका नाम दिया? किसका नाम दिया? एटम का नाम दिया। क्लियर ये बात? चलो अब आगे बढ़ते हैं। लेकिन याद रखना, ये महर्षि कणाद ने केवल और केवल एक तरीके से उनका कोई इसके पीछे कोई साइंस नहीं थी, उन्होंने ये बताया था बस केवल। लेकिन साइंटिफिक रूप से, वैज्ञानिक रूप से परमाणु की खोज का श्रेय जॉन डाल्टन को दिया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि परमाणु की खोज किसने की, तो क्या बताओगे? जॉन डाल्टन ने।
और जॉन डाल्टन ने सन 1803 में परमाणु के बारे में सबसे पहले सिद्धांत दिया था। तो याद रखना, परमाणु के बारे में सबसे पहले सिद्धांत किसने दिया, वैज्ञानिक सिद्धांत या सिद्धांत किसने दिया, तो आप क्या कहोगे, जॉन डाल्टन ने। परमाणु के बारे में सबसे पहले किसने बताया, अगर ऑप्शन में महर्षि कणाद है तो राइट आंसर, महर्षि कणाद नहीं है तो John Dalton is right answer. Clear. तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन बनते हैं, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। आपसे पूछा जाए कि परमाणु के बारे में सबसे पहले किसने बताया, तो आपका आंसर क्या होगा, महर्षि कणाद ने। परमाणु की खोज किसने की, जॉन डाल्टन ने। सबसे पहले परमाणु सिद्धांत किसने दिया, जॉन डाल्टन ने। क्लियर। तो यहाँ तक अच्छे से आपको क्लियर होना चाहिए। तो इसके बाद में हम बात करते हैं कि सन अठारह सौ सत्तानवे के अंदर जे जे थॉम्सन, चाहे थॉम्सन बोलो चाहे टॉमसन बोलो, जे जे थॉम्सन ने सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज की और इलेक्ट्रॉन की खोज कैथोड किरणों से की। ठीक है, इसके इलेक्ट्रॉन की खोज के बाद में जे जे थॉम्सन ने ये बात सिद्ध कर दी, जो एटम होता है वो एक नॉन डिविजिबल पार्टिकल नहीं होता है, बल्कि एटम क्या होता है, विभाज्य होता है। पहले क्या चल रहा था अभी तक कि परमाणु एक अविभाज्य कण है, लेकिन जे जे थॉम्सन द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज के बाद में ये बात क्लियर हो गई, ये बात साबित हो गई कि एटम है वो एक नॉन डिविजिबल पार्टिकल नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसी समय के अंदर मैं आपको बता दूं, हेनरी बेकुरल, हेनरी बेकुरल ने किसकी खोज की थी, रेडियो एक्टिवता की खोज की थी। याद रखना दोस्तों, रेडियो एक्टिवता है वो एक नाभिक का गुण है, न कि एटम का गुण है। ठीक है ना, रेडियो एक्टिवता के बारे में मैं नाभिक वाले चैप्टर के अंदर आपसे डिटेल से बात करूंगा। ठीक है, साथ ही मैं आपको बता दूं कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो ई बटा एम, ई का मतलब है चार्ज, एम का मतलब है मास, इलेक्ट्रॉन का चार्ज बटा मास का जो रेशियो होता है जिसे हम बोलते हैं विशिष्ट आवेश। क्या बोलते हैं, विशिष्ट आवेश, या मैं बोलूं स्पेसिफिक आवेश और स्पेसिफिक चार्ज। और इस स्पेसिफिक चार्ज का जो मापन किया था वो भी किसने किया था, जे जे थॉम्सन ने किया था। याद रखना कि इलेक्ट्रॉन के लिए ई बटा एम का मापन किसने किया था, जे जे थॉम्सन ने किया था। और इलेक्ट्रॉन के लिए ई बटा एम का जो मान होता है वो minus one point seven six into ten की पावर माइनस एट कूलाम प्रति ग्राम होता है, ये भी याद रखना। वैसे मैं एटम वाले चैप्टर में केमिस्ट्री में आपको ये चीज क्लियर कर दूंगा, क्लियर। उसके बाद में ये भी याद रखना, इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश का मापन है वो एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे जिनका नाम था आर ए मिलिकन। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, उस एक्सपेरिमेंट का नाम था ऑयल ड्रॉप्स एक्सपेरिमेंट। उस एक्सपेरिमेंट के द्वारा जो इलेक्ट्रॉन पर calculation of the charge, electron पर आवेश का क्या किया था, मापन किया था या गणना की थी। ठीक है ना, ये बात क्लियर हो जानी चाहिए। इन्होंने ही सबसे पहले मिलिकन ने ही ही सबसे पहले ये बताया था कि आवेश होता है वो एक कैसी राशि होती है, क्वांटीकृत राशि होती है। कैसी राशि होती है? क्वांटीकृत राशि होती है। और आवेश के जो एक क्वांटा का मान होता है वो प्लस माइनस ई होता है, और इस प्लस माइनस ई का जो वैल्यू होती है वो हमारे पास में one point six into ten की पावर माइनस उन्नीस कूलाम होती है। इन्होंने ही बताया था कि अगर कोई भी वस्तु है, कोई भी मैटर है, उस पर अगर न्यूनतम या मिनिमम अगर कोई भी चार्ज पॉसिबल हो सकता है तो वह या तो प्लस का one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम हो सकता है या माइनस का हो सकता है। ये बात क्लियर होनी चाहिए आपको। उसके बाद में मैं आपसे बात करता हूँ कि सन 1911 के अंदर, देखो मैं पूरा बेसिक आपसे लेके चल रहा हूँ कि 1911 के अंदर रदरफोर्ड ने अल्फा कणों के प्रकीर्णन प्रयोग किया था, एक अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया था, और इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस की क्या की थी, खोज की थी। न्यूक्लियस नाभिक का सेंटर पार्ट होता है जिसका साइज टेन की पावर माइनस पंद्रह मीटर, या मैं कहूँ या मैं कहूँ कि इसका मान, इसका साइज एक फर्मी मीटर होता है। और एक फर्मी किसके इक्वल होता है, टेन की पावर माइनस पंद्रह मीटर के, या मैं कहूँ टेन की पावर माइनस तेरह सेंटीमीटर के। क्लियर। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। रदरफोर्ड ने जब अल्फा कण प्रकीर्णन एक्सपेरिमेंट किया था उससे नाभिक की खोज हो गई थी। उसके बाद में साइंटिस्ट आए थे जिनका नाम था नील्स बोर, और नील्स बोर ने 1913 में हाइड्रोजन एटम के लिए क्या दिया था, अपना मॉडल दिया था। क्लियर। और हमारे सिलेबस के अंदर केवल ये ही दे रखा है हाइड्रोजन परमाणु के लिए मॉडल। क्लियर। उसके अलावा आप ये भी याद रखना, हाइड्रोजन जब एटम के लिए आप मॉडल पढ़ेंगे तो हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम भी पढ़ेंगे, उसके अंदर एनर्जी लेवल्स भी पढ़ेंगे, और उन एनर्जी लेवल्स के बारे में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि परमाणु में असतत असतत ऊर्जा स्तरों के बारे में प्रायोगिक प्रभाव या सबसे पहले किसने बताया, तो याद रखना हर्ट्ज ने बताया था। कब बताया था, 1914 के अंदर बताया था, ये बात भी याद रखना। क्लियर। अब हम बेसिक बेसिक थोड़ा थोड़ा सभी के बारे में देख लेते हैं, बिल्कुल बेसिक से, ठीक है, ताकि आपको बिल्कुल बेसिक अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, अब देखो, अब हम बात करते हैं हाइड्रोजन परमाणु का, सॉरी डोल्टन का परमाणु मॉडल। आज हमारा टॉपिक अभी, तो सबसे पहले बता दूं, सबसे पहले आप तो ये क्वेश्चन याद रखना, सबसे पहले परमाणु मॉडल किसने दिया था, जॉन डोल्टन ने। कब दिया था, 1803 में। वैज्ञानिक रूप से सबसे पहले ये मॉडल दिया गया था। क्लियर। उसके बाद में इन्होंने क्या बताया कि प्रत्येक पदार्थ, इन्होंने वही बात बताई जो किसने बताई थी, मैटसी कनार्ड ने, कि प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें क्या कहते हैं, परमाणु कहते हैं। कि कोई भी जो हमारे पास में मैटर होता है वो छोटे-छोटे छोटे-छोटे, ये मान के चलो बहुत बारीक सूक्ष्मतम नॉन डिविजिबल पार्टिकल से उनका फॉर्मेशन होता है, और उन नॉन डिविजिबल पार्टिकल को ही डोल्टन ने क्या कहा, एटम कहा। क्या कहा, एटम। वैसे एटम शब्द एक ग्रीक भाषा के शब्द एटोमिया से बना है। किससे बना है, एटोमिया से। और एटोमिया का जो अर्थ होता है वो खुद ही क्या होता है, अनकटेबल या नॉन डिविजिबल। ठीक है, इसीलिए इसका नाम एटम रखा गया। ठीक है, तो जॉन डोल्टन ने वही बात बताई जो महर्षि कणाद ने बताई थी। क्लियर? तो डोल्टन के अनुसार परमाणु क्या होता है? अविभाज्य होता है। लेकिन जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज करके ये बात साबित कर दिया कि परमाणु अविभाज्य नहीं होता है। साथ में जॉन डोल्टन ने यह भी बताया कि रासायनिक क्रिया है, रासायनिक अभिक्रिया है, उनके अंदर कौन भाग लेते हैं? एटम ही भाग लेते हैं। ठीक है, तो याद रखना जिस प्रकार से, जिस प्रकार से मानव शरीर की सबसे छोटी इकाई होती है, सबसे छोटी लोवेस्ट जो यूनिट होती है वो सेल होती है, कोशिका होती है, उसी प्रकार से कोई भी पदार्थ होता है उसकी जो लोवेस्ट यूनिट होती है वो हम क्या मानते हैं? एटम मानते हैं। ये सब बेसिक चीजें हमें अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में बात करते हैं जे जे थॉम्सन का परमाणु मॉडल। जैसे ही जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की तो उनसे ये पूछा गया कि अगर आप ये कह रहे हो कि एटम नॉन डिविजिबल नहीं है बल्कि इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन कण पाया जाता है, तो आप हमें ये बताइए कि एटम का जो स्ट्रक्चर होता है, संरचना होती है, वो कैसी होती है। इसको समझाने के लिए जे जे थॉम्सन ने एक मॉडल दिया था। उस मॉडल को दोस्तों तरबूज मॉडल या प्लम पुडिंग मॉडल के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं कि जे जे थॉम्सन के मॉडल को क्या कहते हैं, तरबूज मॉडल या प्लम पुडिंग मॉडल के नाम से भी जाना जाता है। अब जे जे थॉम्सन ने क्या बात बताई? जे जे थॉम्सन ने बताई कि जो एटम होता है वो टेन की पावर माइनस टेन मीटर का एक धनावेशित ठोस गोला होता है। इन्होंने क्या कहा, जो एटम है वो उसकी साइज, देखो इससे पहली बात तो एटम की साइज बता दी टेन की पावर माइनस टेन मीटर, और मैं आपको बता दूं टेन की पावर माइनस टेन मीटर को ही हम क्या बोलते हैं, एक एंगस्ट्रॉम बोलते हैं। तो मैं ये भी कह सकता हूं एटम की साइज होती है वो एक एंगस्ट्रॉम होती है। दूसरी बात इन्होंने क्या बताई, इन्होंने बताई कि एटम एक ठोस धनावेशित गोला होता है और जिनमें धनावेश और द्रव्यमान एक समान रूप से वितरित होता है। देखो यहां पर ये कमी रह गई। इन्होंने एक तो क्या बताया कि परमाणु के अंदर संपूर्ण धनावेश और द्रव्यमान, जो पूरा का पूरा जो पॉजिटिव चार्ज है, पूरा का पूरा मास है, वो पूरे के अंदर बिल्कुल सिमिलरली एक समान रूप से क्या होता है, डिवाइडेबल होता है, सभी के अंदर फैला रहता है। ठीक है, ये बात किसने बताई, जे जे थॉम्सन ने। जबकि आप खुद जानते हो कि परमाणु का जो द्रव्यमान होता है और धनावेश होता है वो केवल एक बीच वाले सेंटर वाले पार्ट के अंदर केंद्रित होता है, और उसे ही तो अपन ने क्या कहा था, नाभिक कहा था। तो ये कमी थी जे जे थॉम्सन की, जिस कमी को दूर किसने किया, रदरफोर्ड ने। और इस कमी के साथ ही रदरफोर्ड ने किसकी खोज कर दी, नाभिक की खोज कर दी। चलो आगे बढ़ते हैं। तो देखो ये जे जे थॉम्सन ने बताया कि जो एटम होता है वो टेन की पावर माइनस टेन मीटर का धनावेशित गोला होता है और इसमें इलेक्ट्रॉन है। इन्होंने अपने मॉडल की तुलना तरबूज मॉडल से की है या प्लम पुडिंग मॉडल से। तरबूज मॉडल क्यों कहते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से ये गोल गोल तरबूज है और इसके अंदर जिस प्रकार से बीज धसे होते हैं तरबूज में, वो तरबूज का जो रेड कलर पार्ट है वो तो धनावेशित ठोस गोला हो गया, और ये जो बीज होते हैं वो उस, उसको क्या दिया, ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन। और जे जे थॉम्सन पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बात बताई कि जो एटम होता है वो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल होता है, वैद्युत का उदासीन होता है। पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बात बताई थी, और जे जे थॉम्सन को जो नोबेल पुरस्कार मिला था वो भी इस बात के लिए ही मिला था, ठीक है, न कि इलेक्ट्रॉन की खोज के लिए, ये बात भी याद रखना, ठीक है। और प्लम पुडिंग एक विदेशी मिठाई है, कभी आप खाए नहीं, जल्दी आप अपना सिलेक्शन कराओ फिर मिठाई खिलाते हैं आपको प्लम पुडिंग, ठीक है। ये वही प्लम पुडिंग उसी प्रकार के जिस प्रकार से आप गाजर का हलवा खा, खाते हो, ये मान लेना कि एक थाली लेना बिल्कुल गोल सी, उसमें गाजर का हलवा जमा देना अच्छी तरीके से बिल्कुल लेवल में, और बीच में काजू बादाम के मेवे जमा देना, ठीक है ना, किशमिश। तो ये मान के चलो ना काजू बादाम है वो तो क्या है, इलेक्ट्रॉन है, और बाकी का पूरा क्या है, सॉलिड धनावेशित पार्ट है। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्या कमी रह गई। जे जे थॉम्सन का परमाणु मॉडल गैसों के आयनीकरण को नहीं समझा सका कि गैसों का आयनीकरण कैसे होता है। तापायनिक उत्सर्जन को भी नहीं समझ, समझा सका कि जब हम कोई भी मेटल है उस पर अगर हम हीट देते हैं तो उससे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन कैसे होता है, इस बात को भी नहीं समझा सका। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सप्लेनेशन भी नहीं कर सका। ये जे जे थॉम्सन के मॉडल की कमियां थी। उसके बाद में हम बात करते हैं थॉम्सन के मॉडल की कमियां के बारे में बात करते हैं। सॉरी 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 इन सभी बातों को तो ये समझा सका क्योंकि इलेक्ट्रॉन की खोज हो गई थी, तो इन सभी बातों को तो जे जे थॉम्सन ने समझा दिया, गैसों का आयनीकरण, तापायनिक उत्सर्जन और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, इनकी तो व्याख्या करने में समझा सका। लेकिन ये क्या व्याख्या नहीं कर पाए, एक तो इस इन्होंने हाइड्रोजन परमाणु के रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या नहीं कर सके। तो याद रखना, it does not explain of the linear spectrum of the hydrogen atom, explain नहीं कर सके हाइड्रोजन परमाणु का रेखीय स्पेक्ट्रम कैसा आ रहा है, ठीक है। दूसरी बात, it does not explain of the alpha scattering, alpha ray scattering या alpha particle scattering experiment of the Rutherford. Rutherford के अल्फा कण प्रयोग की वो ये एक्सप्लेनेशन नहीं कर सके, ये भी एक कमियां थी, ठीक है ना, जे जे थॉम्सन की परमाणु मॉडल की। क्लियर। चलो तो आज हम यहीं तक रखते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास से हम अपने टॉपिक को बिल्कुल कंटिन्यू रखते हैं। इस क्लास को नोट्स की पीडीएफ आपको टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलते। मिलते हैं अगली क्लास में, तब सभी अभी एंजॉय कीजिए, बराबर अपनी स्टडी को बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।